दोस्तों, जिस समय पूरी दुनिया कपड़े पहनना सीख रही थी, क्या आपको पता है उस समय हिंदुस्तान कपड़ों में भी अलग अलग डिज़ाइन तैयार करने में लगा था। आपने कभी सोचा भी ना होगा कि उस समय गोंद, मिट्टी और चूने से कपड़ों पर इस प्रकार की बेहतरीन डिज़ाइन का काम किया जाता था, जो आज भी देश ही नहीं, बल्कि विदेशों में भी अपनी अमिट छाप छोड़ रहा है। दोस्तों, हम पहुँचे हैं जावद तारापुर में। यहाँ आज भी पीढ़ी दर पीढ़ी बरसों पुरानी इस ठप्पा छाप तकनीक से कपड़ों पर इस प्रकार का शानदार काम किया जा रहा है। इसमें सबसे पहले अलग से एक बाल्टी में गोंद, चूने और मिट्टी को मिलाकर एक रात के लिए छोड़ दिया जाता है और पेस्ट अच्छे तरीके से घुल जाने के बाद तीन बार छान भी लिया जाता है ताकि कंकड़ पत्थर ना रहें, जैसा कि आप देख सकते हैं। भैया जी इस पेस्ट को अच्छे से मिलाने में लगे हुए हैं। इसके बाद एक सफ़ेद कपड़ा लिया जाता है जिस पर छपाई करनी है और कलर चढ़ाया जाना है। उससे चाहे साड़ी बनानी हो या चटाई, अब इस कपड़े को भी कुछ दिन तक पानी में भिगोया जाता है ताकि मील वाले कपड़े पर लगे दाग धब्बे हट जाएँ और कपड़ा नरम सा हो जाए। ये कपड़ा महेश्वरी या कॉटन भी हो सकता है। अब इस कपड़े को एक बड़ी टेबल पर लकड़ी का बुरादा डालकर लगा दिया जाता है ताकि छपाई वाला पेस्ट नीचे की ओर दूसरे कपड़े पर ना लगे। अभी कपड़ा चंदेरी साड़ी बनने के लिए तैयार है। जैसा कि आप देख सकते हैं, भैया जी एक लकड़ी के ब्लॉक को गोंद वाले पेस्ट के डुबोकर कपड़े पर छपाई करने में लगे हैं। दोस्तों, यहाँ पर जिस ब्लॉक से इतनी कमाल की छपाई की जा रही है, ये ब्लॉक लकड़ी के होते हैं और अलग अलग डिज़ाइन के होते हैं। यहाँ पर अब सारा ही काम हाथों से हो रहा है तो भला ये ब्लॉक की डिज़ाइन भी छेनी और हथौड़े से हाथ से ही बनाई जाती है। इसके बाद फाइनली ब्लॉक प्रिंटिंग से पूरे कपड़े पर डिज़ाइन बनाने के बाद इसको एक दिन के लिए सुखा दिया जाता है। आप देख रहे हो ना कितना शानदार है। लेकिन अब होनी है कपड़े पर डाई। अब रंगाई भी देख लीजिए। दोस्तों, गोंद, मिट्टी और चूने से प्रिंट होने और सूखने के बाद कपड़ा पूरा सुकड़ जाता है। इसको वापस दोनों तरफ़ से खींचकर थोड़ा सा खोल लिया जाता है। अब इस प्रिंटेड कपड़े को इस कमरे में बनी इन टंकियों के बीच एक से डेढ़ मिनट तक रखा जाता है। अगर ज़्यादा समय तक रखा जाए तो कपड़े पर छपी हुई मिट्टी निकल जाती है और डिज़ाइन बिगड़ जाती है। अब इन टंकियों में भी अलग अलग कलर भरे होते हैं, ये भी नेचुरल होते हैं। क्या आपको पता है नेचुरल कलर कौन सी चीजों से बने होते हैं? जैसे नील की खेती से बनने वाला इंडिगो, गुड़ और लोहे को सड़ाकर आदि। अब यहाँ पर पूरा कपड़ा ब्लॉक प्रिंटिंग से छपने और रंगने के बाद सुखा दिया जाता है ताकि इसका कलर अच्छे से सूख जाए। लेकिन इतनी सारी प्रोसेस से गुजरने के बाद भी कपड़ा बाज़ार में जाने के लिए तैयार नहीं हुआ है। अभी आपका कपड़ा छह दिन तक पानी के अंदर रहने के लिए तैयार है ताकि कपड़े पर से गोंद, मिट्टी और चूना हट जाए। इसकी रोज धुलाई की जाती है और वापस पानी के अंदर डाल दिया जाता है। अब जहाँ पर हमने लकड़ी के ब्लॉक से गोंद और मिट्टी की छपाई की, ये छपाई हटने के बाद अंदर से निकलती है एक परफेक्ट डिज़ाइन, सफ़ेद डिज़ाइन, क्योंकि कपड़ा ही सफ़ेद था।
और गोंद मिट्टी वाले डिज़ाइन से हमने कपड़े को कवर कर दिया था। देख रहे हो ना, कपड़ा फट जाएगा, लेकिन कलर नहीं निकलता। इसलिए कहते हैं मेड इन इंडिया बेस्ट, बाकी सब वेस्ट। सलाम है बरसों पुरानी इस तकनीक को जिसे हमारे पूर्वजों ने इजाद किया था। और हाँ, अधिक से अधिक शेयर ज़रूर कीजिएगा।